इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रुत संवर्धक समूह गुरु भक्त परिवार, श्री चंद्रदीप जी आगरा, श्री नितिन काला हैदराबाद, श्री विकास जैन इंदौर, श्री मानस जैन टीकमगढ़, श्री दिनेश जैन अल्ली टीकमगढ़, श्री राजीव जी जैन सहारनपुर, श्री नवीन जी छतरपुर, श्री शिवम श्रेयांश जैन भिंड, श्री उदित जैन तन्मय जैन सहारनपुर, श्री हैप्पी भैया शानगढ़, श्री शशांक जैन आरा बिहार, श्री प्रवीण जैन आगरा, श्री नितिन कासलीवाल औरंगाबाद, डॉक्टर श्री अक्षय जैन, डॉक्टर मनीष बोथरा जयपुर, श्री अक्षत जैन सहारनपुर, श्री आदित्य जैन बेगमगंज मध्य प्रदेश।
ज्ञान का अभाव ही जीव को भ्रमण का कारण बना करता है। जितने जीव भ्रमित हैं वे सब ही इस संसार में परिभ्रमण कर रहे हैं। मैं आज तक सत्यता से परिचित नहीं हुआ और सत्य को ना जानते हुए मैं अनेक बार अपना अहित करता रहा। सत्य को ना जानकर जब भी मैं सत्य की खोज करने निकलता हूँ और मुझे सत्य बताने वाला नहीं मिलता है और बड़ी अज्ञान दशा में पहुंच जाता हूँ। आज से ही नहीं, भूत में अनेकों अनेकों वर्षों से मानव मस्तिष्क में अनेक जिज्ञासाएं पैदा होती रहीं। आज ही नहीं कि आज के वर्तमान के बच्चों के अंतरंग में अनेक जिज्ञासाएं पैदा हों, ऐसा मात्र वर्तमान में नहीं है, भूत में भी अनादिकाल से ऐसा होता रहा कि जगत के चित्त में अनेक अनेक जिज्ञासाएं पैदा होती थीं। आप जब आसमान की ओर देखते थे तो लगता था ये तारे कैसे चमक रहे हैं, ये आसमान क्या है, ये पृथ्वी कहाँ है, ये समुद्र क्या होता है। यह सारी की सारी जिज्ञासाएं वर्तमान की अपेक्षा से नहीं थी, अनेकों भवों से ही नहीं, अनादिकाल से ही मानव मस्तिष्क को इन समस्याओं को अथवा इन जिज्ञासाओं को अपने मस्तिष्क में स्थान देता रहा। इसको बताने वाला कोई ना मिला, तब बुद्धि प्रयोग करना प्रारंभ की। जब बालक आपसे कोई प्रश्न करता है और आपने उसका उत्तर उसे असत्य रूप में दे दिया, अब वह उसे ही मान बैठता है। और यदि कोई खोजी व्यक्ति है, खोजी बालक है, तो और पता करना चाहता है कि यह सत्य है या असत्य है। ऐसे कई लोगों ने अपनी बुद्धि लगाना प्रारंभ की। आखिर ये संसार की ये ऐसी स्थिति कि जहां मैं रहता हूं, मैंने आज तक विचार नहीं किया मैं रहता कहां हूं। तो कई लोग ऐसे हैं, इससे मुझे क्या लेना देना।
इन सबसे मुझे क्या लेना देना, और ऐसा ही मेरा जीवन निकल जाता है। माँ जंगल में खड़े हों और मार्ग का पता ना हो। जंगल में आप खड़े हुए हैं और जंगल में मार्ग का कोई अता पता नहीं है, तो जंगल में भटकोगे कि निकल जाओगे? ऐसे ही मैं इस संसार रूपी जंगल में भटका हुआ हूं। ये बात हमने अभी पिछले दिनों से, जब से ये संसार भावना पढ़ना प्रारंभ की थी तो यह जान ली थी कि अनेकों भव मैंने कहाँ कहाँ व्यतीत किए। मैं जब पुद्गल परावर्तन को किया तो ऐसा कोई शरीर नहीं था जिस शरीर को मैंने धारण ना किया हो, क्योंकि आप लोगों ने इस विषय को पूर्व में नहीं समझा है। तो संसार में हमने ये देखा था पांच प्रकार का परिभ्रमण इस संसार में चलता है, जिसे आप क्या कहते हैं, पंच परावर्तन। परिवर्तन चल रहा है, परिवर्तन चल रहा है, नया कुछ भी नहीं है, सब कुछ पुराना है। एक बार भोगा हुआ नहीं है, अनंत बार भोगा हुआ है। पुद्गल परावर्तन में देखा, मां यहां धूल के कण पड़े हुए हैं ना, उन धूल के कणों को भी तुमने भोग कर छोड़ दिया। जिस जिस स्थान पर आपकी दृष्टि जा रही है वह सारा का सारा स्थान आपने अपना शरीर बनाकर छोड़ दिया। और ये जिस रूप पर हम अपना बहुमान करते हैं कि बहुत सुंदर रूप है, ऐसा का ऐसा रूप अनंत बार प्राप्त कर लिया। क्यों? अनादिकाल से अनंतता कितनी होती है, यानी आकाश में नवनीत तारे कितने हैं, आकाश में मनीष तारे कितने हैं? अनंत हैं। क्यों? अनंत तो जानते नहीं हो, जाओ देखो, आज देखना प्रारंभ करना। आप तो आपके यहां जयपुर में दिखते ही नहीं है, तारे नहीं है ना। तो देखो बहुत अच्छा खुलासा हो रहा है रूपेश। शाम को आप बादल नहीं होने पर भी क्या जयपुर में तारे देख पाते हैं? जयपुर में तारे नहीं है ना, तो जयपुर में तारे नहीं है ना, इसलिए तो दिखाई नहीं देते। आप जब तारे, यही तारे यहां जयपुर के अलग हैं और विहार कर रहे थे रूपेश, और एक रात्रि में अपन खेत में रुके थे, वहां तारों की संख्या कुछ अधिक थी, बहुत अधिक थी। उतने ही थे ना जितने खेत में दिख रहे थे, उतने ही थे ना, दिख नहीं पा रहे थे। जैसे जयपुर में जिसने नहीं देखे ना, माँ उन बच्चों से पूछना कितने तारे होते हैं, वे नहीं कहेंगे असंख्यात। अब वे नहीं कह पाएंगे असंख्यात होते हैं, क्यों? कभी देखने में ही नहीं आते उनको। देखने में नहीं आते तो क्या कहेंगे, ये तो ऐसा ही है। फिर जब उनके सामने प्रस्तुत किया जाता है, देखो बेटा खुले आसमान में जाओ जहां प्रदूषण नहीं है, जहां बहुत अधिक प्रकाश नहीं है, वहां तुम्हें तारे के छोटे-छोटे तारे अनंत दिखाई देंगे। अब ये अनंत तारे जैसे दिखाई दे रहे हैं, भैया एक आध जन जाके देखो तो क्या अनंत कितना होता है, कब खत्म हो जाएगा। चलते जाना, चलते जाना, आकाश में चलते जाना, आकाश में चलते जाना, किस दिन आप पहुंच जाएंगे आकाश के छोर पर? नहीं पहुंच पाएंगे ना। ऐसे ही मां, मैं जब अपनी पूर्व पर्यायों को ढूंढने निकलता हूं, मैं अपनी पूर्व पर्यायों को ढूंढने निकलता हूं तो मुझे पता चलता है मेरा तो और छोर ही नहीं है। अनंत काल से जैसे आकाश अनंत है, ऐसे मैंने अनेक पर्यायों को धारण करके छोड़ दिया। ऐसा था पुद्गल परावर्तन। हर भाव मैंने करके छोड़ दिए, हर क्षेत्र पर जन्म लिया और मरण को प्राप्त होता रहा। रुपेश, आपके सिर के ऊपर देखो, वो जो पंखे के ऊपर जाला लगा होगा ना, वहां भी तुम जन्म ले चुके हो। और आज अपने घर की नाली में जाके देखना, वहां भी प्रत्येक नाली के प्रत्येक कोने पर तुम्हारा जन्म हो चुका है। और मात्र रुपेश का नहीं, हमारा भी वहां जन्म हो चुका है। और हमारा नहीं, प्रत्येक जीव का इस प्रांगण के प्रत्येक स्थान पर जन्म हो चुका है। यह क्षेत्र परावर्तन में मैंने कौन सा क्षेत्र में घूमने जाऊं जहां मैं ना घूमा हूं। अनंत काल में क्षेत्र कितना सा है, यानी आपके पास में टंकियां हैं अनंत और पानी समुद्र में भरा है। आपके पास तो चार ही टंकियां हैं मान लीजिए। अखिलेश, कितनी टंकी है आपके पास? चार टंकी हैं जो आपके भवन के ऊपर रखी रहती हैं। अब इन टंकियों में पानी भरना है, मात्र चार ही हैं और पानी कहाँ है? समुद्र में है। कितनी बार भर जाएंगी और समुद्र कब खाली हो जाएगा? चार गतियों की चार टंकियां, मां चार गतियों की चार टंकियां, जिसमें आयु रूपी समुद्र का पानी भरता है फिर खाली हो जाता है, भरता है फिर खाली हो जाता है। काला जी, समुद्र खाली हो जाएगा ना? कितनी टंकियां निकालने में एक आध दिन तो होगा कभी खाली हो जाएगा। यानी कितनी बार टंकी भर के खाली हो गई। ऐसे ही मां इन चार गतियों में जन्म लेके कितनी बार मैं पुनः मरण को प्राप्त हो गया। इसका नाम था भव परावर्तन।
और अच्छे से समझना है देवेंद्र भैया, आपके पास में यदि 100 गेंद हैं, 100 बाल बॉल अलग-अलग कलर की गेंदें हैं, तो आपने एक बोरी में भर दी रुपेश, 100 गेंदों को एक बोरी में भर दिया और 100 गेंदों में मात्र 4 वर्णों की हैं, 4 ही कलर उसमें दिखाई दे रहे हैं, एक है सफेद, एक लाल है, एक हरा है, एक पीला है। अब आपने 100 बालों में से उठाना प्रारंभ किया तो 100 बालों में लाल बॉल कितनी बार आएगी? सब लोग जानते हैं लगभग कितनी बार आएगी? 25 बार लाल बॉल आएगी। और हरी बॉल कितनी बार आएगी? फिर पीली बॉल, सफेद बॉल 25 बार आएगी। चार ही है ना, चार ही है ना। अब देखना 100 की जगह वही बाल बेटा रुपेश 1000 हो और 4 वर्ण की हो, कौन सी बॉल कितनी बार आएगी? 1000 की जगह अब पहुंचो करोड़ पे। 1000 की जगह पहुंचो, वह बॉलों की संख्या कितनी हो गई? करोड़। उसमें 4 ही रंग हैं, कितनी बार आएंगे हाथ में? करोड़ से चलो अरब और खरब पर, अरब और खरब पर पहुंचो, वहां बॉल उठाना प्रारंभ करो। कितनी बार आएंगे? कितनी बार आएगी ज्ञानी? अरे आप लोग तो इन युवाओं से पूछना, ये तो कंप्यूटर वाले हैं ना, प्रोबेबिलिटी निकालते हैं हर चीज की। हो जगदीश जी से पूछो, प्रोबेबिलिटी तो नहीं निकाल रहे महाराज जी, पता नहीं कैसा चतुर्मास होगा, इतने परसेंट सक्सेस की इतने परसेंट सक्सेस। यानी प्रोबेबिलिटी जैसे निकालता है ना जीव कि इतनी बार ऐसा ऐसा होगा तो ऐसा ऐसा मेरे पास धनराशि आ जाएगी। काला जी इतने लोग आ गए तो 50 लोग आ गए तो 50 की अगर राशि आई तो, यानी जैसे वहां पे निकालते हो, यानी पहुंचो 10 खरब पर, 10 खरब में से कितनी बार तुम्हारे हाथ में लाल वाल आई? मां और बढ़ाओ संख्या, और बढ़ाओ, और बढ़ाओ संख्या। आज जो ये लोक भावना प्रारंभ हो रही है, ये संसार भावना अभी आपको बता रहा हूं। अब ये संसार भावना में मैंने कितनी बार जन्म लिया, मेरे पास 4 ही तो बॉल थी, तिर्यंच गति की, नरक गति की, देव गति की अथवा मनुष्य गति की। कितनी बार जन्मा? जितनी बार बॉल हाथ में आई उतनी बार जन्मा, उतनी बार मरण को प्राप्त हुआ।
ये है भव परावर्तन। कौन सी पर्याय अच्छी है? देव पर्याय में सुख है ना, नरक पर्यायों में दुख है ना। हर दुख को, हर सुख को मैंने अनंत बार भोग के छोड़ दिया, फिर भी अभक्ष को नहीं छोड़ पाया और सत्यता से परिचित नहीं हो पाया, इसलिए आज तक वही क्रम चलता रहा। मां आज तक क्रम क्यों चल रहा है? अभी विचार किया था एक दिन, रुपेश शायद आप थे उस दिन, जब हमने विचार किया था कि महाराज जी ये तो सब कहने सुनने की बातें हैं, आपको लगता ही नहीं है कि नरकों की जो वर्णन अभी महाराज जी कर रहे थे कि पूरे जगत की रोटी खा जाऊं, अन्न खा जाऊं तब भी पेट नहीं भरता, पूरे जगत का पानी पी जाऊं तो भी पेट नहीं भरता, तो ये सत्य नहीं है ना? सत्य है कि नहीं है? अगर सत्य है तो मुझे विश्वास है कि नहीं है? आपके पास विश्वास ही तो नहीं है, इसलिए तो काम बिगड़ा हुआ है। ये मार्ग सीधा दिल्ली को जाता है, राजमार्ग है आशीष, राजमार्ग है, और राजमार्ग पर कई लोग निकल चुके हैं। इसको जिसको ये विश्वास हो जाएगा वह जंगल के ऊंचे नीचे उबड़ खाबड़ रास्तों पे अपनी गाड़ी नहीं ले जाएगा। सत्य है ना? राजमार्ग है, इस राजमार्ग पे से अनेकों लोग निकल चुके हैं और वह उन्हें पार लगा देता है। जब यह पता है कि दिल्ली जाना है और राजमार्ग है, और जिस पे से नया राजमार्ग बना है, ज्ञानी अखिलेश, नया राजमार्ग बोला आज ही खुला है, कितने लोग उस पे से जाने तैयार होंगे पहली बार? पहले दो चार गाड़ियां निकल जाने दो, फिर अपन चलेंगे। पहले दो चार गाड़ियां निकल जाने दो, को पता नहीं कहां पे क्या स्थिति हो, कहीं ब्रिज। बस ज्ञानी, नए राजमार्गों पर तुम्हारी श्रद्धान जुड़ते जाते हैं, तुम्हें पता ही नहीं है वह मार्ग सच्चा है या नहीं है, और जाके अपनी अधोगति में फिर से दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हो और वहीं पहुंच जाते हो। अथवा ऐसा मार्ग जिस पर कोई पार ही नहीं हुआ। प्रेम जी, जंगल में खड़े थे आप, अंधेरी रात थी और मार्ग कुछ दिख नहीं रहा था, अब भटकते रहो, जंगल से पार हो जाओगे ना। जिनके जिस जगह आप श्रद्धान करके पहुंच जाते हो वे स्वयं संसार में भ्रमित हैं कि मैं जाऊं कहां। वे संसार जैसे अपना जीवन जी रहे हैं, उनके चरणों में पहुंच जाओगे तो वे तुम्हें संसार से पार कर देंगे ना। राजमार्ग दिख रहा है, अनेक वाहन निकल चुके हैं, पत्थर नहीं है, कांटे नहीं है, पहुंचोगे कि नहीं? नियत है कि नहीं? और समय पर पहुंचोगे कि नहीं? मां सही है ना? मैंने एक बात आपसे पूछी कि ये जो संसार में इतनी बार जन्म मरण हुआ, यह सत्य है ना?
इतनी बार मैं जन्मा मरा, हर जगह जन्म मरण किया मैंने, हर भाव किए, हर बार नरकों में ऐसी वेदना को सहा, ऐसा समझ में नहीं आता। ऐसा सत्य है ना? अरे बोलना पड़ता है शिखर चंद जी, ऐसा सत्य है ना? क्या ऐसा विश्वास है? अब देखना कहां से धर्म का प्रारंभ होता है। यदि सत्य को जानता भी है लेकिन सत्य पर विश्वास नहीं करता, पता है सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र रूपी ये मोक्ष मार्ग है, ये तुम्हें संसार रूपी जंगल से निकाल देगा, लेकिन उसमें चलने तैयार नहीं है, जिस पे अनेकों वाहन जाके पार लग चुके हैं, लेकिन भटकने तैयार है, इधर उधर जाता है और कहता है मुझे पार लगा दो। और जहां स्वयं भटक रहा है संसार में, जो संसार में स्वयं भटक रहा है उनके पास मैं पहुंच जाता हूं कि मुझे बता दो तुम्हारा संसार से पार होने का मार्ग क्या है। मां देखो, ये विश्वास जब तक जागृत नहीं होगा कि मैं हर जगह जन्मा हूं, यानी यहां से लेके आज जिस जिस स्थान से आप गुजरोगे आज विचार करते जाना, वो कुत्ते का जो स्वान है, स्वान के मुख से जो लार टपक रही है उसमें भी मेरा जन्म हुआ है। एक एक स्थान, ऐसा कोई स्थान नहीं। भैया बॉल याद रखो, ऐसे आपको समझ में नहीं आता, बॉल याद रखिए, बॉल हजार बॉल आप देखना समुद्र के बराबर बॉल कर दीजिए। अब कितनी बॉल, कितनी बॉल हैं समुद्र में बन जाएं, इतनी बॉल आपके पास है, कितने कलर की? मनुष्य कितनी बार बने? फिर भी मनुष्य बनकर भी विवेक जागृत नहीं हुआ कि अभी बुद्धि है, इसका सही प्रयोग कर लें और यह सत्यता से परिचित हो जाएं और राजमार्ग को चुन लें।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्रुत संवर्धक समूह गुरु भक्त परिवार, श्री चंद्रदीप जी आगरा, श्री नितिन काला हैदराबाद, श्री विकास जैन इंदौर, श्री मानस जैन टीकमगढ़, श्री दिनेश जैन अल्ली टीकमगढ़, श्री राजीव जी जैन सहारनपुर, श्री नवीन जी छतरपुर, श्री शिवम श्रेयांश जैन भिंड, श्री उदित जैन तन्मय जैन सहारनपुर, श्री हैप्पी भैया शानगढ़, श्री शशांक जैन आरा बिहार, श्री प्रवीण जैन आगरा, श्री नितिन कासलीवाल औरंगाबाद, डॉक्टर श्री अक्षय जैन, डॉक्टर मनीष बोथरा जयपुर, श्री अक्षत जैन सहारनपुर, श्री आदित्य जैन बेगमगंज मध्य प्रदेश।